हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज के इस वीडियोज में हम सीखेंगे Microsoft Excel में control A to Z shortcut key के बारे में। जैसे कंट्रोल ए से ऑल सेलेक्ट, कंट्रोल बी से बोल्ड, कंट्रोल सी से कॉपी, कंट्रोल डी से डुप्लीकेट। इसी प्रकार से हमने कंट्रोल जेड तक का सभी शॉर्टकट की हम यहाँ पे टाइप कर दिए हैं। और इस सभी शॉर्टकट की का उपयोग Microsoft Excel में किस प्रकार से किया जाता है, आइए हम आज बिल्कुल शुरू से सीखते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों चलिए हम एक्सेल में चल लेते हैं। आप भी यहाँ से Microsoft Excel ओपन कर लीजिएगा और यह सभी शॉर्टकट के यहाँ पे टाइप हमने कर दिए हैं और एक एक करके इसका उपयोग करना सीखेंगे। तो दोस्तों कंट्रोल ए से होता है ऑल सेलेक्ट। ऑल सेलेक्ट यहाँ से है तो ऑल सेलेक्ट कहने का मतलब एक्सेल में आप कुछ भी टाइप करेंगे। सबसे पहले दोस्तों आप सीखिए कि एक्सेल में लिखा कहाँ जाता है। एक्सेल में दोस्तों ये छोटे छोटे बॉक्स है, वहाँ पे आप कुछ भी लिखेंगे, जो बॉक्स आपने क्लिक कर दिए वो बॉक्स सेलेक्ट हो गया है। और यहाँ पे अगर आप नाम लिखना चाहते हैं तो यहाँ पे नाम लिख सकते हैं और कोई नंबर लिखना चाहते हैं तो यहाँ पे नंबर लिख सकते हैं, ठीक है। इस प्रकार से आपको हर एक बॉक्स में लिखाएगा, जिस बॉक्स में आप लिखना चाहते हैं वहाँ पे क्लिक करेंगे। लेकिन दोस्तों हर एक बॉक्स का एक नाम होता है, जैसे इसको हम सेल के नाम से बोलते हैं, इसका सेल नाम है और हर एक सेल का एक अपना अपना नाम होता है, ठीक है। दोस्तों A one A B C D जो दिया हुआ है इसको हम लोग कॉलम बोलते हैं और वन टू थ्री इस प्रकार से दिया हुआ इसको भी हम लोग हेडिंग बोलते हैं, ठीक है। ये रो हो गया और ये हो गया कॉलम, ये दोनों हेडिंग है, एक रो हेडिंग है एक कॉलम हेडिंग है, ठीक है। और इससे मिलकर जो ये बॉक्स बना उसको हम लोग सेल बोलते हैं। तो दोस्तों एक्सेल सीट पे आप कहीं पर भी कुछ भी लिखे हैं और उसको आप पूरे को सेलेक्ट करना चाहते हैं, कुछ भी लिखे हैं और पूरे को सेलेक्ट करना चाहते हैं तो अपने कीबोर्ड पे कंट्रोल और ए का बटन जो है एक साथ प्रेस करेंगे। चलिए हम प्रेस करते हैं कंट्रोल ए। तो देखिए पूरे ये एक्सेल सीट है जो पूरा सेलेक्ट हो गया है, ठीक है। इस प्रकार से आप कंट्रोल ए का उपयोग कर सकते हैं कि किसी को अगर पूरा सेलेक्ट करना है तो आप कंट्रोल ए करेंगे तो सीट पे आप कहीं पर भी लिखे हुए हैं वो सभी को सेलेक्ट आप कर सकते हैं। दोस्तों नेक्स्ट है कंट्रोल बी से बोल्ड होता है। बोल्ड का मतलब हुआ दोस्तों किसी का थिकनेस बढ़ाने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। कहने का मतलब हुआ कि अगर कुछ भी यहाँ पे आपने लिखे हैं, चलिए हम यहाँ पे लिख दिए हैं DSI, ठीक है, और यहाँ पे C O M P U T E R हमने लिख दिए हैं। और यहाँ से देखिए इसकी साइज़ को इस तरीके से करते हैं और इसकी साइज़ को हम बढ़ाना चाहते हैं तो यहाँ से सेलेक्ट करके और यहाँ से इसकी साइज़ को आप फ़ॉन्ट डायलॉग बॉक्स से बढ़ा सकते हैं। और इसकी साइज में आप थिकनेस और मोटाई लाना चाहते हैं तो आपको क्या करना पड़ेगा दोस्तों, कंट्रोल बी करना होगा, ठीक है। तो कीबोर्ड पे पहले इसको सेलेक्ट करेंगे और कीबोर्ड पे कंट्रोल और बी एक साथ प्रेस करेंगे तो देखिए बोल्ड हो जाएगा। पहले दोस्तों ये देखिए इस तरीका से लिखा हुआ रहेगा, एक सिंपल सा वर्ड है और पतले यहाँ पे है, लेकिन इसी में मोटाई करने के लिए कंट्रोल बी करेंगे तो बोल्ड का मतलब मोटा हो जाना, ठीक है।
नेक्स्ट है दोस्तों कंट्रोल सी। कंट्रोल सी का मतलब है कॉपी। यहाँ पे देखिए कंट्रोल सी लिखा हुआ और उसके साथ है दोस्तों कंट्रोल प्लस we का मतलब होता है पेस्ट। अगर दोस्तों यहाँ पे देखिए Computer लिखा हुआ DSI और चाहते हैं कि इसको हम दो तीन बार लिखने के लिए, तो इसको कॉपी करके आप बहुत आसानी से लिख सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले दोस्तों क्या करना है कि इसको सेलेक्ट करना है, जो लिखे हैं आप। सेलेक्ट करने के बाद आपको क्या करना, कीबोर्ड पे कंट्रोल और सी का बटन एक साथ प्रेस करेंगे तो देखिए अभी छोटे-छोटे बिंदु के तरह ये हो गया है, ठीक है, मतलब ये सिलेक्शन हो गया है। और जिस जगह आप पेस्ट करना चाहते हैं दोस्तों वहाँ पे सेल को आप सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। हम इसके नीचे पेस्ट करना चाहते हैं तो यहाँ पे देखिए सेलेक्ट कर लिए और अपने कीबोर्ड पे कंट्रोल और भी का बटन जो है एक साथ प्रेस करेंगे, ठीक है। तो देखिए पेस्ट हो गया। उसी प्रकार से जहाँ सेलेक्ट करेंगे वहाँ पे आप यहाँ पेस्ट कर सकते हैं, जिस जगह पे आप करना चाहते हैं। चलिए कि हम यहाँ पे हंड्रेड जो लिखा हुआ है इसके बगल में इसके नीचे करना चाहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या करेंगे, पहले सेल को सेलेक्ट करेंगे, एक बार क्लिक करेंगे, इसके बाद कंट्रोल भी आपको करेंगे तो पेस्ट हो जाएगा। तो इस प्रकार से दोस्तों एक बार किसी वर्ड को या किसी नंबर को, ठीक है, आप चाहते हैं देखिए यहाँ पे नंबर भी हो जाए तो देखिए हम यहाँ पे कुछ नंबर टाइप करते हैं, ठीक है। यहाँ पे हम हंड्रेड टाइप कर दिए, इसके बगल में एक सौ बीस टाइप कर दिए, एक सौ तीस टाइप कर दिए, एक सौ चालीस टाइप कर दिए। इस प्रकार से देखिए अभी मेरे पास कितने नंबर है, ये चार नंबर है। आप चारों को कॉपी करना चाहते हैं तो चारों को सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद कीबोर्ड पे कंट्रोल सी करेंगे और जिस जगह इसको पेस्ट करना वहाँ पे एक जगह एक जगह आपको सेलेक्ट करना सिर्फ, ठीक है। और उसके बाद कंट्रोल भी करेंगे तो देखिए पूरा पेस्ट हो जाता है। तो इस प्रकार से दोस्तों आप एक से अधिक को सेलेक्ट करके आप पेस्ट कर सकते हैं, या तो देखिए तीनों को हमने सेलेक्ट किए हैं और उसके बाद कंट्रोल सी करेंगे और जिस जगह पेस्ट करना वहाँ पे पहले सेलेक्ट करेंगे, इसके बाद कंट्रोल भी करेंगे, ठीक है। तो इस प्रकार से अपने वर्ड को सेलेक्ट करके पेस्ट कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट दोस्तों यहाँ पे है कंट्रोल डी। डी से होता है डुप्लीकेट और होता है फिल डाउन, ठीक है। तो कंट्रोल डी से डुप्लीकेट कहने का मतलब हुआ कि किसी का डुप्लीकेट अगर बनाना चाहते हैं सेम टू सी तरीका से तो आप कर सकते हैं, या तो फिल डाउन भी करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। चलिए कैसे करते हैं, तो सबसे पहले सेलेक्ट किए और यहाँ से कंट्रोल डी देखिए करते हैं तो क्या होता है। अभी हमने कंट्रोल डी किए तो देखिए जो सिलेक्शन था वो हट गया है और अभी कुछ नहीं हुआ, ठीक है। यहाँ पे चलिए फिर करते हैं कंट्रोल डी, कुछ हो रहा है नहीं हो रहा, ठीक है। तो चलिए कैसे काम करेगा इसको पहले हम सेलेक्ट करते हैं और कीबोर्ड पे डिलीट की करते हैं और यहाँ से इसको डिलीट कर देते हैं, ठीक है। और सबसे पहले दोस्तों हम यहाँ पे देखिए एक कोई नाम लिख देते हैं, ठीक है। चलिए हम यहाँ पे Computer टाइप कर दें, C O M P U T E R.
और इस Computer को हमको चाहते हैं कि यहाँ से लेकर यहाँ तक लिखना, ठीक है। ये पूरे सेल में हम लिखना चाहते हैं। इसकी साइज को थोड़ा सा हम बोल्ड बढ़ा देते हैं और बोल्ड कर देते हैं, ठीक है। इस Computer को हम पाँच बार लिखना चाहते हैं, ठीक है। तो क्या करेंगे, सबसे पहले दोस्तों लिखेंगे, इसके बाद इसको जहाँ तक लिखना है उसको साथ में सेलेक्ट कर लेंगे और उसके बाद आप क्या करना है, कंट्रोल डी आप कीबोर्ड पे करेंगे। क्या करेंगे, कंट्रोल डी। तो जितने बार जितना सेल आपने सेलेक्ट किए हैं वो सभी सेल में एक Computer एक बार में फिल हो जाएगा, ठीक है। जैसे कि हमने यहाँ पे नंबर लिख दिए, हंड्रेड लिखे, ठीक है, और हंड्रेड को चाहते हैं कि दस बार लिखना है, ठीक है, एक ही नंबर को दस बार। तो आपको दोस्तों लिखने में बहुत टाइम लगेगा, ठीक है। इसलिए क्या करना है आपको कि जहाँ तक लिखना है उतना तक सेल को सेलेक्ट करेंगे और सेलेक्ट करने के बाद अब क्या करना है, कंट्रोल डी सिर्फ करेंगे। देखिए पूरा में क्या हो गया, पूरा फिल हो गया हंड्रेड हंड्रेड सभी सेल में। तो इस प्रकार से एक से अधिक किसी नंबर को या किसी वर्ड को लिखना है तो सिर्फ वर्ड लिखिए एक जगह, उसके बाद उसको क्या करेंगे, सेलेक्ट करेंगे और कंट्रोल डी करेंगे तो पूरा में फिल हो जाएगा। इस प्रकार से आप इसको कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट में है दोस्तों कंट्रोल एफ, एफ से होता है फाइंड। तो चलिए कीबोर्ड पे कंट्रोल एफ हम प्रेस करते हैं तो देखिए एक डायलॉग बॉक्स खुल गया। इसका काम है दोस्तों किसी वर्ड या किसी नंबर को खोजने के लिए, ठीक है। अभी देखिए हम यहाँ पे क्या करते हैं कि बोल्ड लिखते हैं, ठीक है, बोल्ड बी ओ एल डी हम बोल्ड लिख दिए और यहाँ से फाइंड नेक्स्ट करें तो आपको सेल पे जहाँ पर भी रहेगा, देखिए can not data लिख दिया कि मतलब इस फाइंड नहीं कर सकता है, ठीक है। यहाँ पे देखिए नहीं हो रहा है, तो चलिए फिर से नेक्स्ट फाइंड करते हैं। यहाँ पे टाइप नहीं हो रहा, चलिए कोई न, फिर से करते हैं एक बार दोस्तों। यहाँ से कंट्रोल एफ लाएँ, डायलॉग बॉक्स इसको हटा देते हैं और यहाँ से हंड्रेड लिख देते हैं और यहाँ से देखिए करते हैं, यहाँ से देखिए किए तो अभी देखिए यहाँ पे क्या कर दिया, ये हंड्रेड बता दिया, ठीक है। तो यहाँ से आपको खोज सकते हैं। अगर हम देखिए यहाँ पे लिख देते हैं, चलिए राम, आर ए एम राम, ठीक है, और खोजना चाहते हैं कि राम कहाँ पे लिखा हुआ, तो कंट्रोल एफ करेंगे और यहाँ पे लिख देंगे आर ए राम, और इसके बाद देखिए फाइंड नेक्स्ट करेंगे तो देखिए सिलेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो मतलब इसने यहाँ पे खोज दिया और फिर से फाइंड करेंगे तो यहाँ नहीं आ रहा, इसका मतलब राम एक ही जगह लिखा हुआ है, ठीक है। चलिए यहाँ से आ जाइए दोस्तों कि कंट्रोल प्लस जी से होता है go to special, control plus G से गो टू स्पेशल मतलब किसी विशेष सेल में, किसी खास सेल में जाने के लिए इसका उपयोग करते हैं, ठीक है। तो चलिए कैसे होगा, आप कीबोर्ड पे क्या कीजिए कि आपको जिस सेल में जाना है वहाँ पे कुछ नाम लिख दीजिए। जैसे देखिए यहाँ पे हम अभी एफ थ्री लिख देते हैं, ठीक है, एफ थ्री। क्यों एफ थ्री लिखें दोस्तों, क्योंकि इस सेल का नाम है, क्योंकि एफ कॉलम में है और उसके बाद यहाँ से नंबर थ्री में है, इसलिए एफ थ्री हो गया।
और इसके बाद आपको क्या करना है, कीबोर्ड पे कंट्रोल प्लस जी एक साथ प्रेस करेंगे। आप देखिए कंट्रोल प्लस जी हम प्रेस किए और देखिए नीचे में आपको क्या करना है कि जहाँ पे रेफरेंस लिखा हुआ वहाँ पे आपको जिस सेल में जाना है उस सेल का नाम लिखना, एफ थ्री हम लिख दिए। अभी देखिए सेल यहाँ पे सेलेक्ट है, एफ थ्री हमने यहाँ पे किए हैं और देखिए यहाँ से ओके खाली करेंगे तो देखिए सेलेक्ट हो जाएगा एफ थ्री, ठीक है। इसी प्रकार से दोस्तों जिस सेल में आपको जाना है या जिस सेल को खोजना है उस सेल में जाने के लिए कंट्रोल प्लस जी करेंगे। इसके बाद यहाँ पे रेफरेंस में आपको क्या करना है कि जैसे हम यहाँ पे लिख देते हैं डी फाइव, ठीक है, डी और फाइव, और यहाँ से ओके करेंगे तो डी फाइव जहाँ भी रहेगा सेल वो सेलेक्ट हो जाएगा, ठीक है। इस प्रकार से अपने सेल पे डायरेक्ट जा सकते हैं। नेक्स्ट दोस्तों रिप्लेस, कंट्रोल प्लस एस से रिप्लेस। चलिए हम कंट्रोल और यहाँ से एच ओपन करते हैं, ठीक है, इस प्रकार से। और चलिए Computer यहाँ पे दोस्तों लिखा हुआ, हम चाहते हैं Computer के जगह पे माउस लिखा जाए, ठीक है, या मॉनिटर लिखा जाए। चलिए तो ऊपर में क्या लिखेंगे दोस्तों, जिसका नाम पहले से है वो नाम लिख देंगे C O M P U T E R, ठीक है, कॉपी कर दिए। आज Computer को क्या में आप बदलना चाहते हैं तो मॉनिटर में M O N I T O R, ठीक है, और यहाँ से क्या करेंगे रिप्लेस, देखिए मॉनिटर हो गया। उसी प्रकार से दोस्तों चलिए यहाँ पे राम लिखा हुआ, ठीक है, और राम लिखा हुआ है, आप चाहते हैं यहाँ से कि राम को लिखा हुआ है और यहाँ से लिखा जाए सोहन, ठीक है, ना राम चेंज हो जाए तो क्या करेंगे, पहले राम लिखेंगे ऊपर में, ठीक है, आर एम राम, और नीचे में क्या बदलना है इसको वो वर्ड लिखेंगे, ठीक है, Mohan M O H A N, ठीक है। इसके बाद क्या करेंगे रिप्लेस, तो देखिए राम मोहन में चेंज हो गया। तो इस प्रकार से आप कुछ भी गलत टाइप करते हैं तो उसको बार बार डिलीट करने की ज़रूरत नहीं है, मिटाने की ज़रूरत नहीं है, आप रिप्लेस की मदद से उसको सही कर सकते हैं। नेक्स्ट आ जाए दोस्तों इटैलिक। इटैलिक का काम क्या है, इटैलिक का काम है किसी भी वर्ड जो एंगल सीधा में लिखा हुआ किस इस एंगल में मूव करने के लिए, ठीक है, किसी दूसरी एंगल में मूव करने के लिए। जैसे दोस्तों यहाँ पे देखिए मॉनिटर, ठीक है, यहाँ पे सेलेक्ट किए और यहाँ से देखिए कंट्रोल आई खाली कर दें, ठीक है, कंट्रोल आई कीबोर्ड पे प्रेस करेंगे तो देखिए अभी कंट्रोल आई हमने किए हैं तो सभी वर्ड हो गया कंट्रोल इटैलिक में, ठीक है। हम मॉनिटर को सेलेक्ट करते हैं और कंट्रोल आई करते हैं तो देखिए मॉनिटर दूसरे एंगल में मूव हो गया, ठीक है। उसी प्रकार से देखिए सेलेक्ट किए, इसके बाद कीबोर्ड पे कंट्रोल आई करते हैं, देखिए ऊपर वाला वर्ड देखिए किसी एंगल में मूव हो गया है, नीचे वाला वर्ड सीधा लिखा हुआ, ठीक है। तो इटैलिक का मतलब होता है दोस्तों तिरछा करना, ठीक है, किसी वर्ड को तिरछा करना। अब नेक्स्ट आ जाए दोस्तों control plus K, control plus K.
का होता है हाइपरलिंक, मतलब किसी फाइल के साथ लिंक बनाकर खोलने के लिए, ठीक है। यहाँ से हम चाहते हैं कि मोहन को लिंक बना देने के लिए, ठीक है, तो मोहन को सेलेक्ट करेंगे और कीबोर्ड पे कंट्रोल प्लस के एक साथ बटन को प्रेस करेंगे तो देखिए एक डायलॉग बॉक्स खुलेगा और मोहन को जिस फाइल से, जैसे मोहन का बायोडाटा रखा हुआ, ठीक है, और मोहन को बायोडाटा पहले से आपको बना कर रख लेना, जिस फाइल के साथ खोलना है दोस्तों उसको पहले से आपको बना के रख लेना है, उसके बाद उस पर हाइपरलिंक आप बनाइएगा। तो चलिए यहाँ से हमको एक Ms Word का जो है यहाँ से सेलेक्ट कर लेते हैं कुछ भी। चलिए रवि कुमार है, यहाँ से सेलेक्ट किए, यहाँ पे देखिए और ओके कर देते हैं। अगर लिंक बन जाएगा बर्ड दोस्तों तो ये ब्लू हो जाएगा, अगर लिंक नहीं बनेगा तो ब्लू नहीं होगा। देखिए मोहन ब्लू हो गया है और यहाँ पर एक बार क्लिक करेंगे, जैसे माउस पॉइंटर कर जाएंगे देखिए हैंड बन जाएगा। और यहाँ पर क्लिक करेंगे तो जिस फाइल के साथ इनाम को जोड़े हैं वो फाइल यहाँ पे ओपन हो जाएगा, ठीक है। देखिए इसका बायोडाटा था रवि कुमार की, इसके साथ इसको लिंक किए थे, ये फाइल खुल गया। तो इस प्रकार से दोस्तों जिसको भी आप वर्ड को हाइपरलिंक बनाना चाहते हैं या जिसके बारे में हाइपरलिंक बनाना चाहते हैं उस फाइल को पहले एक्सेल में बनाकर या Ms Word में बनाकर उसको क्या करना, सेव कर लेना है। इसके बाद आप उस फाइल को जिस नाम से बनाएंगे उस नाम को जोड़ देना है, ठीक है। उसके बाद खोलेंगे तो उसी का बायोडाटा चाहे इंफॉर्मेशन खुलेगा। नेक्स्ट दोस्तों यहाँ से है control plus L. Control plus L का मतलब होता है कि क्रिएट टेबल। आप एक्सेल सीट में टेबल बनाना चाहते हैं दोस्तों, ठीक है, तो हम यहाँ से देखिए इस सभी को टेबल में कन्वर्ट करना चाहते हैं, ठीक है, तो सेलेक्ट किए और कीबोर्ड को पर हमको control plus L, control plus L करेंगे तो देखिए पूछेगा कि कितने को आप टेबल बनाना चाहते हैं, उतना हमने सेलेक्ट कर लिए हैं और यहाँ से ओके पे क्लिक करेंगे तो देखिए टेबल में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। Column one, column two, column three. अगर आपने हेडिंग यहाँ पे देता दोस्तों तो हेडिंग का नाम आता है हेडिंग वन, हेडिंग टू और हेडिंग थ्री। यहाँ पे कोई भी हेडिंग नहीं था इसलिए ऑटोमेटिक कॉलम का नाम आ गया है। इस प्रकार से अपने एक्सेल सीट पे जितने सेल में आप टेबल लगाना चाहते हैं उतने सेल को सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद आपको कंट्रोल प्लस एल प्रेस करेंगे तो टेबल में बन जाएगा। नेक्स्ट दोस्तों control plus N, control plus N का काम है कि न्यू वर्कबुक लेना, ठीक है। देखिए यहाँ से सेलेक्ट कर देते हैं न्यू वर्कबुक, मतलब कि आप चाहते हैं कि ई एक्सेल सीट पे काम हमको नहीं करना है, हमको एक नया एक्सेल सीट लेना है। तो लेने के लिए दोस्तों देखिए सबसे ऊपर में ऑफिस बटन है, यहाँ पे क्लिक करेंगे और देखिए यहाँ से न्यू है, यहाँ पे क्लिक करके आप नया ले सकते हैं, या तो शॉर्टकट की मदद से लेना तक सिर्फ कीबोर्ड पे कंट्रोल प्लस एन बटन जो है एक साथ प्रेस करेंगे तो देखिए यहाँ से एक नया सीट आ गया है, ठीक है। यहाँ पे कुछ लिखा हुआ नहीं है, तो इस प्रकार से आप नया सीट लेना चाहते हैं तो कंट्रोल प्लस एन एक साथ प्रेस करेंगे तो नया सीट आ जाएगा।
नेक्स्ट है दोस्तों कंट्रोल प्लस ओ, इसका मतलब है ओपन। एक्सेल सीट में सेव की गई फाइल को खोलने के लिए ओपन का यूज करते हैं। कैसे करेंगे दोस्तों, चलिए कोई फाइल हम सेव किए हैं उसको खोलना है तो ऑफिस बटन में जाएंगे और यहाँ से देखिए ओपन है, ओपन पे क्लिक करेंगे तो जो भी एक्सेल सीट में जो भी डाटा आपने बनाए हैं उसको आप यहाँ से सेव करके रखे हैं उसको ओपन की मदद से खोल सकते हैं। ठीक है, तो आपको क्या करेंगे, ऑफिस बटन से जाकर यहाँ से भी आप खोल सकते हैं, या तो आपने कीबोर्ड पे कंट्रोल प्लस ओ एक साथ प्रेस करेंगे तो एक डायलॉग बॉक्स खुलेगा और इस डायलॉग बॉक्स में जो फाइल अपने एक्सेल सीट में बनाए हैं उसको आप यहाँ से खोल सकते हैं। जैसे फार्मूला है, यहाँ से फार्मूला को सिलेक्ट किए और यहाँ से ओपन करेंगे तब फार्मूला के जो भी हमने डेटा बनाए होंगे फार्मूला में वो यहाँ से खुल जाएगा। ठीक है, थोड़ा सा टाइम लगेगा। तो देखिए यहाँ से एक्सेल का कोई डाटा हमने बनाए थे इसमें, इसको हमने अभी खोल के देखे हैं कि प्रोडक्ट है, क्वांटिटी है, प्राइस है, अमाउंट है। ये पहले हमने फार्मूला में बनाए थे इसलिए खुल गया। चलिए यहाँ से हम क्लोज कर देते हैं। नेक्स्ट दोस्तों control plus P, control plus P से होता है प्रिंट। ठीक है, यहाँ से देखिए लिखा हुआ है कंट्रोल प्लस पी से प्रिंट। अगर एक्सेल सीट में कोई भी डाटा बनाए हैं उसको डायरेक्ट आप प्रिंट करना चाहते हैं तो कीबोर्ड पे कंट्रोल प्लस पी एक साथ बटन प्रेस करेंगे तो ये प्रिंट होने के लिए रेडी हो जाएगा। तो चलिए हम करके देखते हैं एक बार। कंट्रोल प्लस पी यहाँ पर क्लिक किए तो देखिए एक डायलॉग बॉक्स आ गया प्रिंट का। और यहाँ से दोस्तों नेम में देखिए माइक्रोसॉफ्ट प्रिंट टू पीडीएफ है, इसका मतलब है कि हमारे सिस्टम से कोई भी प्रिंटर कनेक्ट नहीं है। ठीक है, अगर प्रिंटर कनेक्ट रहेगा दोस्तों तो यहाँ पे जो भी प्रिंटर रहेगा इसका नाम यहाँ पे दिखाई देगा, और अगर नाम नहीं तो यहाँ से ड्रॉप डाउन बटन पे क्लिक करके यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। ठीक है, जो भी प्रिंटर है सेलेक्ट करने के बाद आपको जितना पेज करना है दोस्तों, यहाँ एक पेज से लेकर दस पेज करना तो एक पेज से दस पेज यहाँ लिख देंगे। अगर पूरे को एक साथ करना तो ऑल पे क्लिक करके सिर्फ ओके करेंगे तो आपका जो भी एक्सेल सीट में बनाया गया है डाटा वो सभी प्रिंट होके निकल जाएगा। ठीक है, आप आ जाइए दोस्तों नेक्स्ट यहाँ पे है कंट्रोल प्लस आर, जिसका काम है फिल राइट। ठीक है, एक बता दिए दोस्तों, यहाँ पे देखिए क्या होता है कि जैसे हमने यहाँ पे राम लिखे हैं, ठीक है, अब राम को हमको पाँच बार लिखना है। ठीक है, तो पाँच बार लिखना है दोस्तों तो हमको पाँच बार क्या होगा, कीबोर्ड से टाइप करना पड़ेगा। ठीक है, इससे अच्छा है दोस्तों इसको आपको एक बार सेलेक्ट करना, जितना बार लिखना उतना सेल को आपको साथ में सेलेक्ट कर लेना। ठीक है, हमने इतने जगह पे इतने सेल में हम राम को लिखना चाहते हैं। इसके बाद आपको क्या करना, सिर्फ कंट्रोल प्लस आर कीबोर्ड पे कंट्रोल प्लस आर प्रेस करेंगे तो देखिए उतना जगह पे राम लिखा जाएगा। या तो आप देखिए यहाँ पे चले कि यहाँ पे 120 है, ठीक है, इस नंबर को आपको लिखना है पाँच बार, ठीक है, चाहे जितना बार लिखना है आप सेलेक्ट कर लेंगे उतना में। और इसके बाद कीबोर्ड पे कंट्रोल प्लस आर बटन को प्रेस करेंगे तो देखिए उतनी बारें लिखा जाएगा, ठीक है। तो ये कौन साइड लिखा है दोस्तों, राइट साइड में लिखा है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है दोस्तों कंट्रोल प्लस एस। इसका काम है दोस्तों कंट्रोल प्लस एस का काम है सेव। सेव का मतलब हुआ कि जो भी एक्सेल शीट में डाटा बनाए हैं उसको अगर आप सेव करना चाहते हैं तो कंट्रोल प्लस एस देखिए अगर दबाते हैं तो एक डायलॉग बॉक्स खुलेगा और इस डायलॉग बॉक्स खुलेगा कौन सा दोस्तों, तो सेव का खुलेगा, ठीक है। तो चलिए कीबोर्ड पे कंट्रोल एस हम प्रेस करते हैं। अगर दोस्तों कभी-कभी ऐसा भी होता है कि आपने जो फाइल बनाए हैं उसको पहले से आप सेव करके रखे हुए हैं, ठीक है, तो ये डायलॉग बॉक्स नहीं खुलेगा, ठीक है, ये डायलॉग बॉक्स यहाँ से नहीं खुलेगा क्योंकि इस फाइल को आपने पहले ही सेव कर लिए हैं, ठीक है। तो उसके लिए दोस्तों आपको यहाँ पे जाना ऑफिस बटन पे और देखिए यहाँ पे सेव है, सेव पर आप क्लिक करेंगे या तो आप कीबोर्ड पे कंट्रोल प्लस एस प्रेस करेंगे तो ये खुल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से आप सेव कर लेंगे तो इसका मतलब ये फाइल डायलॉग बॉक्स नहीं खुल रहा है। तो यहाँ देखिए ऊपर में टाइटल बार में जहाँ पे प्रोग्राम का नाम लिखा हुआ Microsoft Excel, उसके बगल में देखिए इसका नाम लिखा हुआ रहता बुक वन बुक टू। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ shortcut, इसका मतलब इस फाइल को कभी ना कभी सेव किया गया है, ठीक है, ये फाइल सेव है। तो चलिए सेव कैसे करेंगे वो करके हम आपको एक बार दिखा देते हैं। चलिए यहाँ से जाएंगे और इस तरीक़ा से दोस्तों देखिए डायलॉग बॉक्स आपका खुलेगा, ठीक है। खुलने के बाद दोस्तों यहाँ फाइल का नाम है, यहाँ पे अपना कोई भी नाम जिस नाम से इस फाइल का नाम देना चाहते हैं वो नाम यहाँ पे लिख लेंगे और यहाँ से आपको एस पे क्लिक करेंगे जिसका नाम है सेव, ठीक है, और ये फाइल आपका सेव हो जाएगा और ये टाइटल बार में यहाँ पे नाम दिखाई देने लगेगा। नेक्स्ट आ जाइए दोस्तों, यहाँ पे है कंट्रोल प्लस टी से क्रिएट टेबल। इसको अभी हमने बताया कि इतने सारे डेटा को हम टेबल में कन्वर्ट करना चाहते हैं, टेबल लाना चाहते हैं, लगाना चाहते हैं, तो आप कंट्रोल प्लस टी एक साथ प्रेस करेंगे तो देखिए इतने डाटा में आपको टेबल लग जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से जो डाटा में आपको टेबल लगाना वो डाटा को सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद कंट्रोल टी करेंगे या कंट्रोल एल करेंगे, दोनों एक ही shortcut की है दोस्तों, ठीक है। तो वहाँ पे क्या हुआ, टाइटल टेबल लग जाएगा। नेक्स्ट दोस्तों यहाँ पे आ जाइए कंट्रोल प्लस you से होता है अंडरलाइन। देखिए कोई भी डाटा है, ठीक है, जैसे यहाँ पे नंबर लिखा हुआ और नंबर के नीचे हम सभी में एक लाइन देना चाहते हैं, ठीक है, जिसको अंडरलाइन बोला जाता है। तो आप यहाँ से देखिए लिखा हुआ फंड डायलॉग बॉक्स में अंडरलाइन, यहाँ पे अगर क्लिक कर देते हैं तो देखिए सभी नंबर के नीचे एक लाइन आ गया जिसको अंडरलाइन बोला जाता है। उसी प्रकार से अगर इसमें देना है दोस्तों तो इसको सेलेक्ट किए और कीबोर्ड पे आपको क्या करना है कि देखिए है कंट्रोल प्लस you. तो चलिए कंट्रोल प्लस you एक साथ हम कीबोर्ड पे दबाते हैं बटन को, तो देखिए सभी वर्ड है जिसके नीचे एक लाइन आ गया जिसको अंडरलाइन बोला जाता है। और यहाँ से भी हटाने के लिए कंट्रोल प्लस you press करेंगे तो यहाँ से भी हट जाएगा और लगा भी सकते हैं, दोनों काम कर सकते हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट आ जाइए दोस्तों यहाँ से कंट्रोल प्लस we, we से होता है पेस्ट, जो अभी शुरू में हमने बताए थे किसी डाटा को आप कॉपी करेंगे तो कंट्रोल सी करेंगे और जिस जगह आपको पेस्ट करना है तो कंट्रोल we करेंगे तो पेस्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आ जाइए दोस्तों यहाँ से है कंट्रोल प्लस डब्लू, मतलब क्लोज करेंट वर्कबुक। मतलब दोस्तों जो भी वर्कबुक आप खोल के रखे हैं और उसको चाहते हैं कि शॉर्टकट की की मदद से बंद करना, ठीक है, तो सिर्फ कीबोर्ड पे कंट्रोल प्लस डब्लू, ठीक है, एक साथ दबाना दोनों बटन को, ये बंद हो जाएगा। चलिए हम इसको बंद नहीं करेंगे, इसमें डाटा हमने लिख के रखे हुए हैं, हम एक नया खोल लेते हैं, यहाँ से चलते हैं और न्यू पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से एक नया आ जाएगा। चलिए नया आ गया, ठीक है। और इसको देखिए हम बंद करके अभी दिखाते हैं, कंट्रोल और क्यू देखिए बटन एक साथ प्रेस करेंगे तो देखिए बंद हो गया, ठीक है। आप जो भी फाइल को बंद करना चाहते हैं, जो सेव करके रखे हैं वो भी बंद हो जाएगा, जिस पे आप काम कर रहे हैं वो भी बंद कर सकते हैं, एक नया है उसको भी बंद कर सकते हैं, ठीक है। कोई भी फाइल रहेगा, वर्कबुक रहेगा, जो सामने खुला हुआ रहेगा स्क्रीन पे, उसको आप डायरेक्ट कंट्रोल प्लस डब्लू से बंद कर सकते हैं। नेक्स्ट आ जाए तो कंट्रोल प्लस एक्स से होता है कट, और कंट्रोल प्लस वाई से रीडो, और कंट्रोल प्लस जेड से अंडो होता है, ठीक है। तो चलिए करके देखते हैं यहाँ पे क्या होता है। देखिए मान चले किसी डेटा को, मॉनिटर को हम चाहते हैं इस जगह से हटाकर हम दूसरा जगह ले जाना चाहते हैं, ठीक है। तो पहले सेलेक्ट करेंगे और कीबोर्ड पे कंट्रोल प्लस एक्स से होता है कट, ठीक है। और जिस जगह ले जाएंगे वहाँ पे सेल को सेलेक्ट करेंगे और कर दें कंट्रोल प्लस we से पेस्ट। आप कॉपी करेंगे तो कंट्रोल प्लस we करेंगे, ठीक है, तो पेस्ट करना होगा। आप यहाँ से कट करेंगे तो पेस्ट करना पड़ेगा, मतलब कि कॉपी करेंगे उसके बाद भी आप पेस्ट करेंगे और कट करेंगे इसके बाद भी आपको पेस्ट करना होगा, ठीक है। चलिए यहाँ पे हम कुछ नाम लिख देते हैं, ठीक है। यहाँ पे लिख दिए हम D S I, D S I computer, C O M P U T E R, और इसको डेटा को कट करके हम क्या करेंगे, ये डेटा को हम कट करके हम चाहते हैं कि किसी दूसरा जगह ले जाना, मतलब दोस्तों कट का मतलब उस जगह से हटा के दूसरा जगह ले जाना, ठीक है। तो यहाँ पे पहले सेलेक्ट करेंगे, कीबोर्ड पे कंट्रोल प्लस एक्स करेंगे, सॉरी एक मिनट, यहाँ नीचे खाली वाला सेल सेलेक्ट हो गया है, यहाँ से फिर वाले कंट्रोल प्लस एक्स, और जिस जगह ले जाना है उस जगह क्या करेंगे, सेल को सेलेक्ट करेंगे और कर देंगे कंट्रोल प्लस we, ठीक है। लाने का काम पेस्ट करता है कंट्रोल प्लस we, और कंट्रोल प्लस सी का काम है कॉपी करके लाना, कंट्रोल प्लस एक्स का काम वहाँ से हटा के लाना, कट करके, ठीक है। आप देखिए दोस्तों यहाँ पे हम लिख देते हैं कुछ और, चलिए यहाँ पर हम लिख देते हैं बारह सौ, ठीक है।
और कंट्रोल प्लस बाई से होता है रीडो, कंट्रोल प्लस जेड से होता है अंडो। अभी तो हमने 1200 लिखे हैं, ठीक है, और इसको देखिए यहाँ से मिटा देते हैं, हमने लिखे और मिटा दिए। तो देखिए कंट्रोल प्लस अगर बाई हम यहाँ पे प्रेस करते हैं, एक मिनट, यहाँ पे हमने पहले लिख देते हैं 1200, ठीक है, जो भी है 12000 चाहे 1200, और कंट्रोल प्लस यहाँ पे देखिए क्या होता है, बाई करते हैं तो कुछ हो रहा है, नहीं हो रहा है, ठीक है। और चलिए 1200 को हम यहाँ से मिटा दिए, और इसके बाद देखिए कंट्रोल प्लस बाई हम करते हैं, क्या होता है, कुछ हो रहा है नहीं। कंट्रोल प्लस जेड करते हैं, मतलब यहाँ पे दोनों में से कोई भी काम नहीं कर रहा है, ठीक है। तो क्यों नहीं काम कर रहा, चलिए इसको डेटा को हम पहले डिलीट कर देते हैं, इतना जितना लिखे हैं, कंट्रोल प्लस यहाँ से सेलेक्ट करके कीबोर्ड से हम डिलीट की प्रेस करेंगे, ठीक है। अभी देखिए दोस्तों हमने पूरे डाटा को क्या कर दिया, डिलीट, और यहाँ से देखिए कंट्रोल प्लस जेड करते हैं, ठीक है, कंट्रोल प्लस जेड किए तो देखिए पहले कौन सा डाटा आया, हमने नीचे लिखे थे। इसके बाद देखिए फिर कंट्रोल प्लस जेड करते हैं, पूरे डाटा आ गया। कंट्रोल प्लस बाई करते हैं, पूरे डाटा हट गया। कंट्रोल प्लस जेड करते हैं, पूरे डाटा आ रहा है। मतलब कहने को हुआ दोस्तों कि किसी भी डेटा को एक स्टेप आगे लाने के लिए कंट्रोल प्लस बाई करेंगे, एक स्टेप पीछे लाने के लिए कंट्रोल प्लस जेड करेंगे, ठीक है। यहाँ पे डिलीट कर दिए, यहाँ से देखिए, और यहाँ से ये भी डाटा को हमने डिलीट कर देते हैं, ठीक है। और फिर से यहाँ पे हम एक डाटा लिख देते हैं कुछ भी, चलिए computer C O M P U T E R, और इस डाटा को हम क्या करते हैं कि डिलीट कर देते हैं, ठीक है। कंट्रोल प्लस, सॉरी दोस्तों, यहाँ से डिलीट कर देते हैं, खाली डिलीट बटन प्रेस करते हैं। आप देखिए कंट्रोल प्लस हम बाई करते हैं, कुछ हो रहा है नहीं, कंट्रोल प्लस जेड करते हैं, देखिए इसमें आ गया Computer, एक से दो बार प्रेस करना आपको, ठीक है। कंट्रोल प्लस बाई करेंगे, वापस चल रहा है, स्टेप आ रहा है, जा रहा है, आ रहा है, जा रहा है, ठीक है। तो कंट्रोल बाई और जेड से अंडो और रीडो कर सकते हैं, एक स्टेप आगे एक और पीछे। तो दोस्तों हमने कंट्रोल ए से लेकर कंट्रोल जेड तक का सभी शॉर्टकट की के बारे में हमने सीख लिए कि Microsoft Excel में ये सभी शॉर्टकट की का उपयोग किस प्रकार से किया जाता है। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा, अगर दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। हमारे चैनल पर Microsoft Word के सभी शॉर्टकट की के बारे में बताया गया है, अभी एक्सेल के भी शॉर्टकट की के बारे में बताया गया है, उसी प्रकार से पावर पॉइंट, एक्सेस, Photoshop, Tally, ये सभी शॉर्टकट की के बारे में बहुत सारे जानकारियाँ दिया गया है। और जिस भी प्रोग्राम के बारे में आप देखना चाहते हैं वो सभी का वीडियो हमारे चैनल पर अपलोड है, उसको आप देख सकते हैं। और वीडियो अच्छी लगे दोस्तों तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही।